क्या दिपिका प्रेगनेंट नहीं है? क्या प्रेगनेंसी की ख़बर जूटी थी? तो क्या रनवीर अनंत अंबानी की प्री वेडिंग में यू ही खुश हो रहे थे? अरे नहीं रे, रुको तो सही, दिपिका के घर में जल्द ही किलकारिया गूजने वाली है, ये ख़बर त दीव वीर को लेकर एक बार फिर से सोशल मीडिया पर उड़ी अफबाएं ऐसा माना जा रहा है कि दिपिका नहीं है प्रेगनेंट बलकि दिपिका और रनवीन ने बच्चे के लिए सरोगेसी का सहारा लिया है दरसल ना ये सवाल हमारे है और ना ही हम लोग इस कपल पर सवाल खड़े कर रहे हैं ये सवाल तो सोशल मीडिया पर किया जा रहा है एक फैन पेज के जरीए अब इस खबर ने सब के होश उड़ा दिये हैं पर ये खबर उड़ी कैसे चलिए ये समझते हैं पहले ये तो सब को पता है कि ये दोनों कपल शादी के पास सालों के बाद पैरंस बनने जा रहे हैं 29 फरवरी को कपल ने ये खुश खबरी अपने फैन्स के साथ सोशल मीडिया के थू शेयर की थी और बताया था कि ये कपल अपने पहले बेवी का स्वागत सितंबर में करने वाल है दरसल ये दावा फैन्स प्लैटफर्म रेडिट पर किया गया है जिसमें कहा जा रहा है कि ये दोनों कपल पैरंस तो बनेंगे पर सरोगेसी के साहरे जिसके बाद वालीबूट गलियारों में एक बार फिर से फुस फुसाहट शुरू हो चुकी है इतना ही नहीं इसके आ बच्चा इनका आने वाला है पर अब सवाल ये है कि दिपिका है कहां क्यों नहीं वो मीडिया के सामने आ रही है क्यों अभी तक दिपिका ने बेबी बंब की तस्वीर नहीं शेयर की भाई इस पेच पर ये भी लिखा गया है कि सितंबर से पहले दिपिका सब के सामने आए या यह भी हो सकता है कि रंगवीर के साथ कही इंडिया से बाहर ही चली जाए मतलब जो भी हो दिपिका फिलाल पब्लिक के सामने नहीं आने वाली जब तक सितंबर ना आ जाए तभी दिपिका ने सारे पैंडिंग प्रोजेक्स पहले ही पूरे कर लिए और अब मैटिनेटी ल आपडेटिड रहने एक लिए सब्सक्राइब करें श्रेश्च भारत को हिए भारत पर खब्रों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें बैल आइकन दमाएं और देखते रहें श्रेष्ट भारत